सलमान खान ने आमिर खान की film को लात मार दी है। आमिर खान की film लाल सिंह चड्ढा को लेकर खूब बज बन चुका है। कहा जा रहा है कि ये साल 2022 की सबसे बड़ी film होगी। इस film के लिए आमिर ने पूरे तीन साल शूटिंग की है, लेकिन खबर थी कि लाल सिंह चड्ढा में सलमान खान और शाहरुख का भी कैमियो होगा। Bollywood हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक आमिर ने यह खास रोल सलमान के लिए रखा था, लेकिन अब खबर है कि सलमान ने इस रोल को करने से साफ इनकार कर दिया है। बताया जा रहा है कि सलमान के पास डेट्स नहीं है और इसी वजह से उन्होंने आमिर के साथ काम करने से मना कर दिया है। हालांकि सलमान पिछले काफ़ी वक्त से खाली हैं। कल शाम ही वो अपनी film टाइगर थ्री की शूटिंग के लिए रवाना हुए थे। इससे पहले वो लंबे वक्त तक मुंबई में ही खाली रहे थे। हालांकि बीच-बीच में उन्होंने थोड़ी बहुत शूटिंग की थी, लेकिन नवंबर से कल तक उनका ज़्यादातर वक्त फ्री ही था। लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने आमिर को डेट्स का हवाला देकर उनकी film में काम नहीं किया। आमिर और सलमान के बीच कुछ साल पहले तक काफ़ी दुश्मनी भी रही थी। आखिरी बार दोनों साल उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज हुई film अंदाज अपना अपना में साथ नजर आए थे, लेकिन इस film की शूटिंग के दौरान ही दोनों के बीच विवाद हुआ और फिर कभी दोनों एक साथ नहीं दिखे। लाल सिंह चड्ढा ही एक ऐसा मौका था जिसमें दोनों 28 साल बाद एक साथ नजर आने वाले थे, लेकिन अब ये मौका भी चूक गया है। अब सलमान के पास सच में डेट्स नहीं थी या फिर वो आज भी आमिर के साथ काम नहीं करना चाहते, फिलहाल तो इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन आपका क्या कहना है इस पर, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।